जिस नई नवेली दुल्हन को बैंड बाजे के साथ दुल्हा अपने घर लेकर आया था, जिसने अपनी दुल्हन के साथ सात फेरे लेकर सात जन्मों तक जीने मरने की कस्में खाई थी, वो दुल्हन शादी के सिर्फ तीन दिन बाद ही घर की दीवार फांद कर फरार हो गई। सी सी टी वी की ये तस्वीर सामने आई है जिसमें नई नवेली दुल्हन दीवार फांदती हुई नजर आ रही है। आरोप है कि दुल्हन साथ में लाखों के गहने भी ले गई है। दरअसल चार दिन पहले रेवाड़ी के गांव टांकड़ी के राजकुमार शर्मा की शादी यू पी के एक युवती के साथ हुई थी। परिवार ने धूमधाम से ये शादी करवाई थी, लेकिन शादी के महज तीन दिन बाद यानी कि सोमवार तड़के चार बजे दुल्हन घर की दीवार फांद कर फरार हो गई। परिवार वालों ने दुल्हन को घर में ढूंढा, जब वो नहीं मिली तो घर में लगे सी सी टी वी कैमरे की फुटेज देखी गई तो दुल्हन दीवार फांद कर भागती हुई दिखाई दी। साथ ही वो अपने साथ लाखों रुपए के जेवरात और कीमती सामान भी ले गई।
मैंने अपने लड़के लक्ष्मी नारायण की शादी यू पी में की थी और उनके बाद हम उस लड़की को घर ले आए। तेईस तारीख को रात को ग्यारह बजे पहुंच गए तो उस लड़की का भाई और भाभी साथ आया था, भाई भाभी साथ आए थे। और फिर बाद में कल वो भाई भाभी चले गए और हमारे तीस हजार रुपये और उस लड़की को जो सामान चढ़ाया था वो सारा ले गए।
इसकी जानकारी पुलिस को दी गई। पुलिस ने सी सी टी वी फुटेज को अपने कब्जे में लिया और आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। अभी तक ये पता नहीं चल सका है कि दुल्हन ने घर से फरार होने का कदम क्यों उठाया। फिलहाल इस मामले की जांच में पुलिस जुटी हुई है। रेवाड़ी से नवीन शर्मा की रिपोर्ट।